तो हे गाइज, कैसे हैं आप सभी? वेलकम आपका हमारे चैनल पर। तो गाइज ये गुड न्यूज़ है चौधरी बंसीलाल यूनिवर्सिटी की। तो यूनिवर्सिटी ने बीएड सेकेंड ईयर के रीअपेयर के फॉर्म निकाल दिए हैं, पोर्टल स्टार्ट कर दिया है और साथ में बीएड शिक्षा शास्त्री का फर्स्ट सेमेस्टर का मेन के लिए भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ओके, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे शेड्यूल दिया गया है, कोर्स आप देख पाएंगे BEd second year only reappear और साथ में शिक्षा शास्त्री फर्स्ट सेमेस्टर मेन। और साथ में आप इस शेड्यूल देख पा रहे होंगे आप, डेट दी गई है 24 मार्च से 31 मार्च तक आप विदाउट लेट फीस अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद आपका एक अप्रैल से तीन अप्रैल तक आपको पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा फीस देनी होगी, एज यूजुअल जो नॉर्मल फ़ी होती है उसके साथ। और साथ में उसके बाद चार अप्रैल से छः अप्रैल तक आपको थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा फीस देनी पड़ेगी। और साथ में आप यहाँ पे बैच भी देख पा रहे होंगे, 2019 और 20 वाले जो भी बैच हैं उनके लिए ये फॉर्म निकले हैं बीएड सेकेंड ईयर रीअपेयर के। उसके बाद शास्त्री के हैं यहाँ पे 24 से 31 मार्च तक विदाउट लेट फीस। और उसके बाद आपके एक अप्रैल से तीन अप्रैल तक आपको पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा देने होंगे। और उसके बाद थाउजेंड रुपीज़ देने होंगे चार तारीख से छः अप्रैल तक। ओके, और इसका जो शास्त्री का बैच रहेगा यहाँ पे 2022 का रहेगा। ओके, उसके बाद देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट अगर इसके लिए नीचे दिया गया है तो। तो जो पोर्टल है आपका देखिए, therefore all concern are requested to fill up the examination form of the eligible student accordingly. The UTD college will submit the hard copy of application form and fee receipt सात अप्रैल टू ग्यारह April. Okay, examination form of reappear student shall be filled by the concern department college institution with prescribed fee. इनका कहना ये है जो जितने भी स्टूडेंट हैं रीअपेयर वाले उनके फॉर्म कॉलेज इंस्टीट्यूट या डिपार्टमेंट सबमिट करेगा, स्टूडेंट अपने लेवल पर ये फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। ओके, और जो डेडलाइन दी गई है यहाँ पे, no examination form shall be accepted after six April. तो छः अप्रैल के बाद आपके कोई भी फॉर्म सबमिट नहीं करवाए जाएंगे। तो जल्द से जल्द अपना फॉर्म सबमिट कर लीजिए या करवा लीजिए कॉलेज के द्वारा या डिपार्टमेंट के द्वारा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। आप डेट भी देख पा रहे होंगे, बिल्कुल लेटेस्ट यहाँ पे नोटिफिकेशन ये जारी हुआ है यूनिवर्सिटी की तरफ से। इसको ऑफिशियली अगर आप डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर भी इसको देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को क्विट करते हैं। Thanks for watching.